ये वीडियो देखने के बाद आपको एक चीज क्लियर हो जाएगा कि अगर आप chatgpt से पोस्ट या फिर कोई ब्लॉग या फिर कोई न्यूज आर्टिकल क्रिएट करना चाहते हो, डायरेक्टली पोस्ट करें, तो वो एक काफी गलत तरीका होता है। आपको उसको मोर ह्यूमन फॉर्मेट में क्रिएट करना पड़ता है ताकि वो देखने में ऐसा लगे कि ये किसी आदमी ने ही, किसी इंसान ने ही लिखा हुआ है। तो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ AI detector Pro के बारे में बताना, अ, बताने ये बेसिकली क्या करेगा, ये आपका जो chatgpt से क्रिएट किया हुआ कंटेंट है उसको मोर ह्यूमन फॉर्मेट में लिखने की कोशिश करेगा। तो बेसिकली आपको ये you know यहाँ पर आपके, अ, साइन अप करना है। साइन अप करने के लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर आप कोई कंपनी है या फिर कुछ you know, अ, करना चाहते हैं तो इसके तीन प्लान, एक तो फ्री है जिसमें कि तीन ही आपको प्रोजेक्ट कर पाते हैं, तीन ही एआई चीजें क्रिएट कर पाते हैं, you know AI detections. और दो प्लान है, एक है आपका एक हजार रुपये पर मंथ और एक है लगभग दो हजार रुपये पर मंथ। अगर मेरा लिंक नीचे दिया हुआ है, अगर वहां से जाके आप क्लिक करते हैं तो आपको 50% और Discount मिल जाता है। तो आप बेसिकली क्या कर सकते हैं, अगर आप कोई ब्लॉग पोस्टिंग कर रहे हैं या फिर कुछ कर रहे हैं, आ, अपने you know एक प्रोफेशनल, आ, कंपनी है और, आ, आपके पास टीम है, तो आप इस चीज़ का बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं AI detector Pro का, और अपने आर्टिकल को मोर ह्यूमन फॉर्मेट में क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर एक बेसिकली आर्टिकल था, आ, मैंने लिखा था, you know prompt देके कि create a blog post, topic is about you know how to build hundred million dollar company within a year. तो यहाँ पे मुझे एक स्टेप बाय स्टेप पूरा प्लान आ गया। मैंने क्या किया, सिंपली यहाँ पे कॉपी किया, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ कि, आ, ये कॉपी करूंगा तो ऑब्वियसली यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि मैंने यहाँ पर, आ, डाला था, तो 98% इसने बता दिया कि भैया ये ai detector है। यहाँ पर, आ, कई सारे, आ, you know details बता दिए। टोन एनालिसिस बेसिकली क्या है, यहाँ पर आप, अ, पॉज करके रीड कर लेना, ठीक है। यहाँ पे एडिशनल स्टैटिस्टिक उसने दिया हुआ है बेसिकली कि, अ, you know हर एक एंगल पे क्या ये बेसिकली कहना चाह रहा है। तो अब बेसिकली आप करेंगे क्या, ठीक है, अ, मैं वो बता देता हूँ। तो अगर आपका कोई भी आर्टिकल है बेसिकली आप डॉक्यूमेंट में आके यहाँ पे बेसिकली पेस्ट कर सकते हैं और यहाँ पर ऐड करके आप एनालिसिस कर सकते हैं। दूसरा मैं क्या करने वाला हूँ आपको मैं वो बताता हूँ। मैं इसको, मुझे चाहिए कि ये जो आर्टिकल है मैं इसको मोर ह्यूमन रिटर्न में बेसिकली करूँ। तो मैं ये आर्टिकल को यहाँ पे कॉपी किया था, पेस्ट कर दिया, यहाँ पर एनालिसिस पे क्लिक करूंगा और कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। ये एनालिसिस करना स्टार्ट कर दिया कि, आ, यहाँ पर होगा क्या। तो ये एक बेसिकली, आ, you know report इसने जनरेट करके दे दिया। यहाँ पर जो रेड वाला देख रहे हैं वो तो मोस्टली, आ, AI, you know, sense उसने Detect कर लिया। अब होगा क्या, आपको यहाँ पे मल्टीपल मल्टीपल यहाँ पे ऑप्शन दिख रहे होंगे, overview, detail, starts and AI eraser. मैं एआई इरेजर के ऊपर क्लिक करूंगा तो बेसिकली यहाँ पर एक you know इसके अंदर, you know लेके चला जाएगा। तो आप क्या कर सकते हैं, आ, यहाँ पर एक चीज दिया हुआ है, देखिए शो टॉप प्रायोरिटी एडिट। तो ये बता रहा है कि ये जो है ना इसको टॉप प्रायोरिटी पे एडिट करो। तो आप यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप एडिट कर सकते हैं, या फिर आप इनका पेड प्लान परचेस करके आप यहाँ पर you know eraser tool जो लिखा हुआ है बेटर राइटिंग कर सकते हैं या फिर मोर ह्यूमन फॉर्मेट में लिखना चाहते हैं, इस पर क्लिक कर सकते हैं। अब जब यहाँ पर इस दोनों में से कुछ भी you know click करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये जो आपका ब्लॉग पोस्ट है इसको ह्यूमन फॉर्मेट में एक ऐसा लगेगा कि किसी आदमी ने ही ये आर्टिकल को लिखा हुआ एक प्रोफेशनल वे में, उस तरीके का आपको ये पूरा का पूरा बना के दे देगा। तो ये एक इस you know platform की बहुत अच्छी खासियत बात है। और यहाँ पे आप बेसिक मार्कअप करना चाहते हैं, फुल मार्कअप करना चाहते हैं, वो आप बेसिकली कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो ये इस तरीके का है। तो I believe आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से जाके परचेस करिए। मैं इसके प्राइसिंग के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूं, ठीक है। बेसिकली यहाँ पर प्राइसिंग जो प्लान है वो आ, तीन प्लान है, ठीक है। एक तो जो फ्री प्लान है और दूसरा अगर आप अपग्रेड करने जाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर दूसरा प्लान आता है बेसिक, जो कि thirteen point double nine dollar का है, जो ऑलमोस्ट एक हजार एक सौ बारह रुपए के आसपास पड़ता है मंथली। तो यहाँ पर मिलेगा क्या, 103 एआई स्कैन पर मंथ मिलेगा, अनलिमिटेड ह्यूमनाइजेशन मिलेगा, मतलब 103 ब्लॉग पोस्ट आप स्कैन कर सकते हो मंथ में। इसके साथ साथ उसको ह्यूमन फॉर्मेट में क्रिएट कर सकते हो अनलिमिटेड बार, ठीक है, उसमें कुछ दिक्कत नहीं है। यहाँ पे पिन पॉइंट एडिटर है, टोन एनालिसिस भी आया है, फिजियोलॉजी है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, अलग अलग मल्टीपल लैंग्वेजेस है। मोस्टली इंडिया में इंग्लिश लैंग्वेज ही प्रेफरेबल होती है, Spanish, you know Portuguese and Arabic and German, ये तो खैर बाहर के देशों में होती है। Write and word document plugin जो यहाँ पर फैसिलिटी मिल जाती है कि आप directly Google doc you know ये सारी चीज़ को प्लगइन कर सकते हैं। Uh, यहाँ पर ब्रांड ब्रांडेड रिपोर्ट नहीं मिलता है, व्हाइट लेबल रिपोर्ट नहीं मिलता। व्हाइट लेबलिंग जैसे आपको पता होगा कि लोग अलग से बना के चीजें करने लगते हैं। डेटा आप यस ऑब्वियसली एक्सपोर्ट कर सकते हो। एआई यहाँ पर सॉरी एपीआई का यहाँ पे फीचर्स नहीं देते कि आप अपने प्लेटफॉर्म में इसको इंटीग्रेट कर लो, ये इसमें नहीं मिलता है, ठीक है। तो ये बेसिकली एक अच्छा प्लान हो जाता है, एक हज़ार एक सौ बारह रुपए के आसपास मिलता है। बट अगर यही आप अनलिमिटेड प्लान की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर दो हजार रुपए के आसपास, दो हजार नब्बे रुपए होता है। आ, मेरे लिंक से जाएंगे तो और भी आपको सस्ता पड़ जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो यहाँ पे अनलिमिटेड एआई स्कैन कर लो भाई, अनलिमिटेड मतलब आप पर मंथ में सपोज आप दस हजार भी ब्लॉग पोस्ट करना चाहते हो अलग अलग प्लेटफॉर्म पे या फिर जैसा भी आपका बिजनेस हो उस हिसाब से आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर पूरा का पूरा फैसिलिटीज दे देता है। व्हाइट लेबलिंग और ब्रांड रिपोर्ट यहाँ पर भी नहीं मिलता, बट एपीआई का यहाँ पे आपको फीचर्स मिल जाता है। अगर आपका कुछ प्लेटफॉर्म है, आप इंटीग्रेट करना चाहते हैं इनका ये प्लेटफॉर्म, तो वो भी आप बेसिकली कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है AI detector Pro. तो I believe आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, ठीक है। यहाँ पे डिटेल में uh, अभी ये बेटा फॉर्मेट में डॉक्यूमेंटेशन, तो रिपोर्ट वाले फॉर्मेट में क्लिक करेंगे तो जितना भी आपने रिपोर्ट जनरेट किया वो यहाँ पे डिटेल्स आ जाएंगे। डेवलपर ऑप्शंस दिया हुआ है यहाँ पर, अगर आप you know चीज़ें करना चाहते हैं, प्रोजेक्ट इंटीग्रेशन करना चाहते हैं, तो यहाँ पे उन्होंने एपीआई भी दे रखा है, ठीक है। ये डेवलपर लोग आपके कंपनी के समझ पाएंगे। तो I believe आपको वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें। Thank you, bye bye, जय हिंद।